फ्रेंड्स, आप में से जो दोस्त DSSSB और KVS की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इस बार संडे को एक क्विज होगा, जिसके रूल्स मैं इस वीडियो के लास्ट में आपको पूरी डिटेल से समझाऊंगा। और फ्रेंड्स, ये क्विज बाल विकास से संबंधित होगा और इसमें बहुत ही इजी इजी क्वेश्चन और हर क्वेश्चन के आपके दो ऑप्शन मिलेंगे और प्राइज मनी भी होगा मेरी यूट्यूब अर्निंग का 50%। तो फ्रेंड्स, इस संडे से शुरू करने जा रहा हूँ, हर संडे को होगा और इसके बारे में डिटेल से इस वीडियो के लास्ट में आपको बताया जाएगा। और तीन क्वेश्चन साइंस से संबंधित आपसे पूछे जाएंगे जिनका आपको कमेंट बॉक्स में जवाब देना होगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए और इस वीडियो को पूरा देखिए। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम शिक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाओं के वर्षों के बारे में डिस्कस करेंगे। मैंने हर एक घटना के बारे में अलग-अलग वीडियो अपलोड कर रखा है, उन सभी को मैंने इस एक ही वीडियो में उनके साल सहित कवर किया है। तो फ्रेंड्स, जल्दी जल्दी शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में कब हुई थी? फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पर है? कलकत्ता में है और इसकी स्थापना हुई थी 1800 ईस्वी में। 1800 ईस्वी में स्थापना हुई थी। और अंग्रेज़ों ने किस खुशी में बनाया था ये फोर्ट विलियम कॉलेज? ये बनाया था टीपू सुल्तान पर विजय की खुशी में, फर्स्ट एनिवर्सरी पर बनाया गया था। लॉर्ड वेल्जली ने इसको बनवाया था। तो फ्रेंड्स, 1799 में टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी और अंग्रेज़ों ने मैसूर के युद्ध को जीत लिया था टीपू सुल्तान को हराकर। तो उसी खुशी में फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में बना दिया गया था। तो फ्रेंड्स, इससे संबंधित एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये फोर्ट विलियम कॉलेज किन की शिक्षा के लिए बनाया गया था? ये जो अंग्रेज अफसर थे उनको भारतीय रीति रिवाजों, भारत की संस्कृति, भारतीय भाषा हिंदी के बारे में जानकारी देने के लिए, पढ़ाने के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज बनाया गया था। और फ्रेंड्स, दूसरा क्वेश्चन है, कलकत्ता में अंग्रेज़ों ने पहला मदरसा कब खोला था? सब कुछ कलकत्ता में ही हो रहा था शुरुआत में, आपको पता होगा कलकत्ता ही राजधानी थी। 1911 में ये बदलकर दिल्ली में स्थानांतरित हो गई थी, दिल्ली भारत की राजधानी बन गई थी। तो कलकत्ता में अंग्रेजों ने पहला मदरसा स्थापित किया था 1781 ईस्वी में। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत में शिक्षा का बजट पहली बार 1 लाख कब और किसके तहत रखा गया? तो 1813 के चार्टर एक्ट के तहत शिक्षा का बजट पहली बार भारत में 1 लाख रुपए रखा गया था। तो फ्रेंड्स, ये शुरुआत की घटनाएं हैं और इनसे संबंधित अलग-अलग वीडियोज़ में मैंने भारत में शिक्षा के विकास से संबंधित उनमें डिटेल से बताया है। अगला प्रश्न है, कलकत्ता में हिंदू कॉलेज कब स्थापित हुआ? 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना हुई थी और ये राजा राम मोहन राय और डेविड हेयर ने स्थापित किया था कलकत्ता में हिंदू कॉलेज।
अगला प्रश्न, शिक्षा सुधार के लिए मैकाले का विवरण पत्र कब जारी किया गया? भारत में शिक्षा से संबंधित एक महत्वपूर्ण घटना थी मैकाले का विवरण पत्र, मैकाले का घोषणा पत्र 1835 ईस्वी में जारी किया था। इसके तहत इंग्लिश ऑफिशियल लैंग्वेज, अंग्रेजी भाषा का सूत्रपात हुआ था, अंग्रेजी ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी गई थी। अंग्रेजों ने इसको बढ़ावा देने के लिए अंग्रेजी को ये मैकाले का घोषणा पत्र आया था। और फ्रेंड्स, ये मैकाले का घोषणा पत्र 1835 में जो आया था ये लॉर्ड विलियम बेंटिंक के कार्यकाल में आया था। अगला प्रश्न, चार्ल्स वुड्स डिस्पैच किस वर्ष से संबंधित है? ये अठारह सौ चौवन के साल से संबंधित है और इसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी बोला जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, भारत में सबसे पहले कॉलेज कलकत्ता, बम्बई और मद्रास में कब स्थापित हुए थे? ये हुए थे अठारह सौ सत्तावन के साल में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, उसी साल में कॉलेज बना दिए गए थे। अगला प्रश्न, वुड्स डिस्पैच के कार्यों की समीक्षा हेतु हंटर कमीशन कब बना था? अठारह सौ चौवन का जो चार्ल्स वुड्स डिस्पैच था, अभी अभी मैंने जिसके बारे में बात की, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी जिसको कहते हैं, उसकी समीक्षा के लिए हंटर कमीशन बनाया गया था। और ये हंटर कमीशन किस साल बना था? अठारह सौ बयासी ईस्वी में हंटर कमीशन आया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं नौका, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट किस वर्ष आया था? ये 1904 में आया था। इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट ये किस वर्ष आया था? 1904 में। और ये किसके समय आया था Indian universities act? Lord Curzon के समय। लॉर्ड कर्जन जिन्होंने, जिनके समय में 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था। बहुत ही इम्पोर्टेंट घटना हुई थी और लॉर्ड कर्जन को उसी के लिए याद किया जाता है, लेकिन उन्होंने इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट भी लाया था उन्होंने। अगला प्रश्न 10 का, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई थी। और किसने की थी? विलियम जोन्स ने इसकी स्थापना की थी एशियाटिक सोसाइटी की। अगला प्रश्न 11 का, सैडलर विश्वविद्यालय आयोग कब गठित किया गया था? यह 1917 से 1919 के बीच में गठित किया गया था। ये इसका कार्यकाल था, 1917 से 1919 के बीच में कार्य किया था सैडलर विश्वविद्यालय आयोग ने। और इस हर एक आयोग से संबंधित मैंने वीडियोज अपलोड कर सक किए हैं एक प्लेलिस्ट के अंदर, स्पेशल DSSSB और KVS के लिए, तो फ्रेंड्स उसको भी ज़रूर देख लें। अगला प्रश्न, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय BHU, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने की थी, महामना जिनको कहते हैं, की स्थापना कब हुई थी? 1916 में इसकी स्थापना हुई थी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की। अगला प्रश्न, मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज कब स्थापित हुआ था? अठारह में स्थापित हुआ था। और फ्रेंड्स, ये 1920 में बन गया था अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जिसकी स्थापना सर सैयद अहमद खान ने की थी। इसकी मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? सर सैयद अहमद खान ने। ज़्यादातर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है, ज़्यादातर पूछा जाता है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के संस्थापक कौन है, तो ये हैं सर सैयद अहमद खान। और अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में इसकी स्थापना हो गई थी और बाद में यही कॉलेज, ये कॉलेज यूनिवर्सिटी बन गया था, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, डॉक्टर जाकिर हुसैन की वर्धा योजना कब तैयार की? डॉक्टर जाकिर हुसैन की अध्यक्षता में तैयार की गई थी वर्धा योजना, जिसे गांधी जी की बुनियादी शिक्षा योजना भी कहते हैं। ये उन्नीस सौ सैंतीस में तैयार हुई थी। और फ्रेंड्स, इससे संबंधित एक पूरा वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है, इससे संबंधित सभी फैक्ट्स को ध्यान में और पिछले एग्जाम्स में पूछे हुए क्वेश्चंस को भी ध्यान में रखते हुए वो वीडियो भी आप देख लीजिए। अगला प्रश्न पंद्रह का, हार्टोंग कमेटी किस वर्ष बनी थी? ये बनी थी फ्रेंड्स उन्नीस सौ अट्ठाईस उनतीस में हार्टोंग कमेटी बनी थी। अगला प्रश्न सोलह का, शिक्षा की सार्जेंट योजना किस वर्ष से संबंधित है? सार्जेंट प्लान, शिक्षा का सार्जेंट प्लान उन्नीस सौ चौवालीस में आया था, शिक्षा से संबंधित सार्जेंट प्लान। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राधा कृष्णन आयोग, जिसे विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग भी कहते हैं, यह था। यह फ्रेंड्स स्वतंत्रता के बाद पहला शिक्षा सुधार आयोग था। और फ्रेंड्स ये किस साल आया था, मैंने इस वीडियो में मैं साल कवर कर रहा हूँ, तो ये उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में आया था राधा कृष्णन आयोग। और इससे संबंधित फैक्ट याद रखना कि इसे विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग भी कहते हैं, क्योंकि इसकी सभी सिफारिशें विश्वविद्यालय शिक्षा से ही संबंधित है। और इससे संबंधित भी एक वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है सात मिनट का। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे, वो इसके अध्यक्ष थे उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। और शिक्षा के बाद का पहला आयोग था ये, स्वतंत्रता के बाद का, शिक्षा के बाद का गलती से बोल दिया मैंने। अगला प्रश्न, मुदालियर आयोग। मुदालियर आयोग का दूसरा नाम है माध्यमिक शिक्षा आयोग, क्योंकि इसने माध्यमिक शिक्षा से संबंधित अपने सुझाव दिए थे। इस यह किस वर्ष बना था? उन्नीस सौ बावन तिरपन में इसने अपनी सिफारिशें पेश की थी मुदालियर आयोग ने, जिसे माध्यमिक शिक्षा आयोग भी कहा जाता है। अगला प्रश्न कोठारी आयोग से संबंधित है। कोठारी आयोग जिसने दस जमा दो जमा तीन के आधार पर शिक्षा के सुझाव दिए थे, और ये किस साल से संबंधित है? उन्नीस सौ चौंसठ उन्नीस सौ छियासठ में इसने अपनी सिफारिशें दी थी। तो साल ध्यान रखना है फ्रेंड्स, उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ के बीच में। और पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति, इसके बारे में अगले पेज पर भी डिस्कस करेंगे। ये उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में आई थी पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति। तो पहली राष्ट्रीय शिक्षा <clears throat> नीति बनी थी उन्नीस सौ अड़सठ में, कोठारी आयोग की सिफारिशों पर, कोठारी आयोग के बाद में। और नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी उसके बाद दूसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति भी, जिसे आप बोल सकते हैं, उन्नीस सौ छियासी में। अड़सठ का उल्टा कर लो, छियासी बन जाएगा, दूसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति का भी साल पता लग जाएगा। और अगला अगला भी फ्रेंड्स आठ आ रहा है इसमें 2018 के अंत तक नई से भी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति यानी तीसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनने की संभावनाएं जताई जा रही हैं 2018 के अंत तक। फ्रेंड्स, मैं अब आपसे आज के क्वेश्चंस पूछ लेता हूँ। एक तो आपको बताना है कि खाने का सोडा जो होता है यानी बेकिंग सोडा, उसका रासायनिक नाम, केमिकल नेम आपको बताना है। और फ्रेंड्स एक और है जो धावन सोडा होता है, धावन सोडा यानी कपड़े धोने का सोडा जो होता है, उसका केमिकल नेम आपको बताना है। तो फ्रेंड्स इनका हिंट मैं दे देता हूँ कि खाने के बाद बाई हो जाती है, यानी बाई नाम का रोग हो जाता है, तो उसमें बाई आएगा खाने वाले सोडे में। और बाकी इनका नाम सेम टू सेम ही है, बस खाने के बाद बाई होती है, वो वो डिफरेंस आ जाता है इनके नाम में। तो फ्रेंड्स दोनों क्वेश्चन का जवाब दीजिए सही और अगले वीडियो में अपना नाम शामिल करवा लीजिए। और फ्रेंड्स अगला वीडियो जो होगा एशियन गेम्स के संबंधित टॉप टेन या ट्वेंटी जो DSSSB और KVS के लिए आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे, वो मैं कवर कर रहा हूँ अगले वीडियो में। तो वो वीडियोज भी आप ज़रूर देखें और उसमें नाम शामिल करवाने के लिए आप इन क्वेश्चन के जवाब दीजिए। और फ्रेंड्स आप में से जो भी जवाब दे वो पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे कि मैं QUIZ CONTEST में पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ। हर बार होगा फ्रेंड्स आपका रिस्पॉन्स बिल्कुल नहीं मिल रहा था जी, इसलिए मैं नहीं शुरू कर पा रहा था, क्योंकि मैंने जो जो एक ऐप है उसके माध्यम से पहले ही आपको एडवाइस कर रखा है कि आप संडे को कॉल कर सकते हैं। तो संडे को, संडे का टाइम रहेगा फ्रेंड्स, शाम का टाइम रहेगा पाँच बजे का बाद का। और वो टाइम मैं आपको जो कम्युनिटी है, कम्युनिटी टैग में आपको बता दूंगा और मेरे नंबर भी प्रोवाइड कर दूंगा जिन नंबर्स पर आपको कॉल करनी होगी उस क्विज में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो फ्रेंड्स कम्युनिटी टैग पर जितने भी जो कम्युनिटी टैग डाल रखे हैं उनको लाइक कर दीजिए ताकि अगला कम्युनिटी टैग आपको मिल जाए और संडे को आप ज़रूर चेक कर लें उसको। तो उसके लिए तैयार रहें फ्रेंड्स और पॉजिटिव रिस्पांस दें। इस उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपको एक तो इस वीडियो में कमेंट करना पड़ेगा पॉजिटिवली कि मैं पार्टिसिपेट करना चाहता हूं, मैं उसका नाम नोट कर लूँगा और एक उस कम्युनिटी टैग में जो आप डालूँगा मैं, तो उसमें जिनका नाम होगा वो ही कॉल करें इस वीडियो में सही जवाब के साथ और उस कम्युनिटी टैग में, कम्युनिटी में। तो कम्युनिटी को चेक कर लीजिए अभी और अगले शनिवार को ज़रूर चेक कर ले संडे को। तो फ्रेंड्स पिछले वीडियो में जो मैंने फ्रेंड्स इस बार तो बाल विकास से संबंधित क्विज होगा, लेकिन आगे संडे को सामान्य विज्ञान या और विषयों से संबंधित भी क्विज होते रहेंगे। और फ्रेंड्स उसका प्राइज मनी तो रहेगा ही, आपको पता ही है। और हर एक हर एक के विनर बनने की मैं गारंटी लेता हूँ जितने भी कॉल करेंगे। तो फ्रेंड्स पिछले वीडियो में मैंने क्वेश्चन दिया था 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व जल दिवस, वाटर डे मनाया जाता है। और लेंस की क्षमता को किस में मापते हैं? डायोप्टर में मापते हैं। डायोप्टर डी बराबर वन अपॉन एफ। और फ्रेंड्स जल जल दिवस होता है 22 मार्च को। एक और क्वेश्चन पूछा था, लॉ ऑफ फ्लोटिंग बॉडीज यानी तैरती हुई वस्तुओं के नियम किसने बताए थे? ये बताए थे आर्किमिडीज ने। और एक और क्वेश्चन पूछा था, उसका जवाब आपके नामों के साथ साथ मैं जल्दी ही दूंगा। रश्मि ने सबसे पहले कमेंट सही सही जवाब दिया है। उसके बाद दीप राजकुमार ने सही जवाब दिया है। फिर हैं मनोहर चौधरी, फिर रवि कुमार हैं, रवि हैं, फिर हैं संगीता हैं, फिर लोकेश प्रताप सिंह हैं, फिर हैं दीपराज कुमार हैं। और उसके बाद लेख दीपिका उमरानिया हैं और हैं संगीता नोटियाल हैं, मेघराज यादव हैं और उसके बाद हैं पुनीत जायसवाल। उसके बाद पुनीत जायसवाल ही हैं, कृष्णा कुमार हैं और अजय चौधरी हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह में, और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल से जुड़े रहिए आप। अजय चौधरी हैं, उसके बाद सुधीर सिंह हैं, फिर हैं आरती राजपूत हैं, <clears throat> फिर हैं ऋषभ राज हैं, फिर अमरनाथ वर्मा हैं, फिर हैं रंजीला रंजीता कुमारी। तो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।